नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Oppo A ninety six four G versus Motorola Edge twenty का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Oppo A ninety six four G में six point four seven inch जबकि Edge twenty में six point four two inch की लेंथ मिलती है, जो कि Oppo A ninety six four G से कम है। विड्थ की बात करें तो Oppo A ninety six four G में two point nine eight inch जबकि Edge twenty में two point nine nine inch की विड्थ मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। बात करें थिकनेस की तो Oppo A ninety six four G में zero point three three inch जबकि Edge twenty में zero point two seven inch की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Oppo A ninety six four G में एक सौ इक्यानवे ग्राम्स जबकि Edge twenty में एक सौ तिरसठ ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Oppo A ninety six four G में I P S L C D जबकि Edge twenty में OLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो Oppo A ninety six four G में six point five nine inches जबकि Edge twenty में six point seven inches मिलती है। Display resolution Oppo A ninety six four G में ten eighty by two thousand four hundred twelve और Edge twenty में ten eighty by two thousand four hundred मिलता है। Screen to body ratio Oppo A ninety six four G में चौरासी दशमलव दो पाँच प्रतिशत जबकि Edge twenty में सतासी दशमलव चार नौ प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो Oppo A ninety six four G में चार सौ एक पिक्सेल प्रति इंच जबकि Edge twenty में तीन सौ तिरानवे पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Oppo A ninety six four G में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और Edge twenty की बात करें तो इसमें तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि wide angle primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में टेलीफोटो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Oppo A ninety six four G में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Edge twenty की बात करें तो उसमें ग्यारह डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Oppo A ninety six four G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि पांच डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Edge twenty में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो Oppo A ninety six four G में Adreno six hundred ten जबकि Edge twenty में Adreno six hundred forty two L मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Oppo A ninety six four G में Qualcomm Snapdragon six hundred eighty और Edge twenty में Qualcomm Snapdragon seven hundred seventy eight G मिलता है। बात करें रैम की तो दोनों फ़ोन में सेम ही आठ गीगाबाइट रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Oppo A ninety six four G में अप टू वन टेराबाइट जबकि Edge twenty में नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android we eleven देखने को मिलती है। Battery Oppo A ninety six four G में पाँच हज़ार एम ए एच जबकि Edge twenty में चार हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Oppo A ninety six four G eight gigabytes RAM एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिल जाता है। और बात करें Edge twenty की तो वो आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Oppo A ninety six four G में आठ फ़ायदे और पाँच नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Motorola Edge twenty की तो उसमें छह फ़ायदे और दो नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Edge twenty आगे है, मेन कैमरा में Edge twenty आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Oppo A ninety six four G आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Infinix zero eight आई है, दूसरा Xiaomi Redmi Note ten S है, तीसरा Oppo A fifty four है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme nine Pro five G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।